All right ladies and gentleman, तो आज की जो वीडियो है वो है हस्बैंड वाइफ के बीच में, ठीक है। तो यार देखो, हम ना मतलब हमें ये टॉपिक ना मतलब कमेंट करते हैं ना लोग, तब हमें ये आ, याद आ जाते हैं कि यार इन पे भी वीडियो होनी चाहिए ताकि लोगों को अवेयरनेस हो, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है कि जो वाइफ है, ठीक है, या हस्बैंड है, वाइफ के लिए लेते हैं, ठीक है, हस्बैंड के लिए बनाऊंगा ना फिर मेरे को बहुत क्रिटिसाइज होएगा वीडियो में, बहुत क्रिटिसाइज करेंगे कि भाई तू तो लड़कियों के फेवर में बनाता है वीडियो वगैरह वगैरह ब्ला ब्ला ब्ला, ठीक है। तो सपोज हस्बैंड है कोई, ठीक है, तो क्या वाइफ को हस्बैंड का फ़ोन चेक करने का राइट है या नहीं, ठीक है, यानी कि उसका फ़ोन चेक कर सकती है या नहीं। तो देखो यार, अगर हस्बैंड राजी है, वॉलेंट्री राजी है, ठीक है, कि चलो यार हम मेरी धर्मपत्नी है वगैरह वगैरह, तो तो चेक कर सकती है, ठीक है। अगर वैसे नहीं कर सकती, क्योंकि जो फ़ोन है ना, फ़ोन यूज़ करना वो आता है राइट टू प्राइवेसी में, ठीक है। और आपको पता है प्राइवेसी है ना जो फंडामेंटल राइट है आपका, under Puttaswamy versus Union of India Supreme Court ने डिसीजन दे रखा है कि जो आपका जो प्राइवेसी चीज़ें होती है ना वो आपका फंडामेंटल राइट है। अब मैं आपको प्राइवेसी एक, एक दो बता देता हूँ, जैसे कि अपनी मर्जी का क्लोथ पहनना, ठीक है। अब क्लोथ ये नहीं कि बिल्कुल ऑप्शन हो, मतलब ठीक हो, जैसे कि मान लो मेरे को ब्लैक पसंद है तो मैं ब्लैक डेली पहन सकता हूँ, ठीक है, कोई मेरे को रोक नहीं सकता। अब मेरे को शेड्स लगाने का शौक है तो मैं शेड्स लगाऊंगा, तो ये मेरी प्राइवेसी है, ठीक है। और मतलब जो आपकी आपकी चॉइस हो, हो लेकिन वो रिलेवेंट हो, ठीक है। अब ये नहीं है कि आपको मतलब कोई इलीगल काम करना पसंद है, ठीक है, तो वो आपको चॉइस, वो आप आप बोल दोगे कि ये मेरा फंडामेंटल राइट है, ऐसा नहीं है। चॉइस, चॉइस समझ रहे हो, चॉइस। जैसे किसी को गोल्ड पसंद है मान के चलो, ठीक है, तो वो गोल्ड पहने, मतलब करे अपने शौक पूरे, ठीक है। अब किसी को सिल्वर पसंद है तो सिल्वर पहने। अब आते हैं मुद्दे की बात पे। तो वाइफ को कोई राइट नहीं है हस्बैंड का फ़ोन चेक करने का, ठीक है। सिमिलरली वाइफ को भी, हस्बैंड को भी कोई राइट नहीं है अपनी वाइफ का फ़ोन चेक करने का। ये बात बता रहा हूँ मैं आपको लीगली, ठीक है, लीगली जो पढ़े लिखे होते हैं उनकी। लेकिन इंडियन सोसाइटी में ऐसा नहीं होता। अगर फ़ोन नहीं देते या चेक नहीं करने देते, उसमें मतलब उसके साथ फिर डोमेस्टिक वायलेंस हो जाती है, ठीक है। अगर हस्बैंड फ़ोन नहीं देता है तो उस पर आरोप लगा दिए जाते हैं कि तेरा अफेयर है तभी नहीं दे रहा तो वगैरह वगैरह वगैरह। अब मैं आपको यहाँ लीगल बात बता रहा हूँ, ठीक है। अगर हम वैसे देखें लीगली तो हज मतलब वाइफ को कोई राइट नहीं है हस्बैंड का फ़ोन चेक करने का, ठीक है। वैसे अगर प्यार मोहब्बत में चेक करे ठीक है, लेकिन वैसे नहीं कर सकती, ठीक है। और ना ही इस चीज़ के लिए कोर्ट जा सकते हैं कि भाई इसने इस ये मेरा मेरा हस्बैंड होके मेरे को फ़ोन नहीं दिखाता तो ठीक है पिटीशन डाल दी और वगैरह वगैरह, ऐसा कुछ नहीं होगा ना इस इस बेस पे आपको डाइवोर्स मिलने का। सिमिलरली वाइफ के साथ भी है, ठीक है। वाइफ का भी अपना पर्सनल पर्सनल राइट है अपने फ़ोन पे, ठीक है। फ़ोन पे जो चेक करते हैं ना, फ़ोन जो भी व्हाट्सएप वगैरह जो भी है, प्यार में दिखा दे मतलब वाइफ अपने हस्बैंड को तो अलग बात है, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं कर सकता हस्बैंड वाइफ को कि भाई तू अपना फ़ोन मेरे को डेली दिखाएगी वगैरह वगैरह। तो इस चीज़ के लिए आप कोर्ट में जा सकते हो, यानी कि वाइफ कोर्ट में जा सकती है, ठीक है। हस्बैंड नहीं जा सकता कि भाई ये मेरे को फ़ोन क्यों नहीं दिखा रही। सिमिलरली वाइफ नहीं जा सकती कि हस्बैंड क्यों नहीं दिखा रहा, लेकिन हस्बैंड जा सकता है कि ये मेरा फ़ोन क्यों चेक कर रही है, क्योंकि मेरी प्राइवेसी हर्ट हो रही है, ठीक है। समझ रहे हो आप? एक बार मैं और रिपीटेशन कर देता हूँ।
हस्बैंड है, ठीक है, हस्बैंड एक है वाइफ, हस्बैंड का फ़ोन है तो वाइफ को कोई राइट नहीं है उसके फ़ोन पे चेक करने का, बार बार उसको जैसे होता है ना उसकी प्राइवेसी को चेक करने का, ठीक है। वॉलेंट्री हस्बैंड दिखाते कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, लेकिन आप वैसे नहीं कर सकते। <clears throat> अब वाइफ कोर्ट नहीं जा सकती कि भाई ये मेरे को अपना फ़ोन दिखाए डेली, लेकिन हस्बैंड कोर्ट जा सकता है कि ये मेरा फ़ोन ना चेक करे, क्यों? उसकी प्राइवेसी है under article twenty one, okay, personal liberty, ठीक है, उसको अपनी मर्जी का जीने का हक है, वो कैसे भी जिए, ठीक है, समझ रहे हो। अब इसका जो लीडिंग केस है ना, लीडिंग केस अगर कोई आपको पूछता है कि इसका कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है, तो वो है पुट्टा Puttaswamy versus Union of India, ठीक है। ये जो केस है ये बोलता है कि आपकी प्राइवेसी है, ठीक है, प्राइवेसी समझते हो आप, फंडामेंटल राइट बना दिया गया है। बेशक आप किसी रूम में जाके रह रहे हो किसी लड़की के साथ, ठीक है, अगर वो अठारह से अब है तो वो प्राइवेसी आ गया। अब मैं आपको इसका इसका सबसे बड़ा एग्जांपल देता हूँ प्राइवेसी का। पहले क्या होता, अफेयर करना अलाउड नहीं था, ठीक है, आपको भी पता है, लेकिन अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार अठारह के बाद अफेयर अलाउड कर दिया। उसमें एक बात कही थी कि जो ये वाइफ की जो अफेयर करना है ना, वो वाइफ की चॉइस है, ठीक है, चॉइस मतलब समझ रहे हो आप, चॉइस, उसको हस्बैंड नहीं पसंद है तो उसको किस कोई और पसंद है तो वो उसकी चॉइस है। तो वो आप देखो जब अफेयर ही अलाउड कर दिया तो ये छोटी मोटी चीज़ें तो प्राइवेसी में आनी आती हैं ना, तो ये तो उसके आगे कुछ नहीं है, समझ रहे हो। जब सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया कि भाई आप अफेयर कर सकते हो, अलाउड है आपके लिए, ठीक है, जब इतनी बड़ी बात बोल दी तो ये जो फ़ोन वोन ये तो ठीक है। लेकिन अब अब हम बात करते हैं रियल में, लेकिन इंडियन सोसाइटी में क्या होता है, अभी फ़ोन चेक नहीं करने देते तो उसका फ़ोन तोड़ दिया जाता है वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। तो देखो यार वो होते हैं गवार लोग, ठीक है, अगर हम पढ़े लिखे लोगों की बात करें तो कोई राइट नहीं है, ठीक है, बिल्कुल कोई भी राइट नहीं है वाइफ को हस्बैंड का फ़ोन चेक करने का, ठीक है। छुपके से चेक कर ले कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वैसे मतलब ये नहीं है कि उसको बाउंड नहीं कर सकती कि भाई तू मुझे अपना फ़ोन दिखा, ना ही हस्बैंड कर सकता अपनी वाइफ को कि तुझे दिखाना ही पड़ेगा, ठीक है। ये मैं आपको लीगली बात बता रहा हूँ, लेकिन आउटसाइड the court बहुत कुछ होता है, फ़ोन चेक कर लिया जाता है, बहुत कुछ सब कुछ, ठीक है। Okay, so I hope it is clear. तो फिर भी कोई आपको डाउट हो तो आप इंस्टाग्राम पे आओ और अपनी क्वेरी वेरी लिखो, ठीक है। और आपको इंस्टेंटली रिप्लाई चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, वहाँ कुछ नंबर है, वहाँ जाओ और पे करो, कॉल करो एंड चिल करो। Okay, so I hope it is clear. Chill man.